गौतम बुद्ध को किसी ने पूछा कि इनसान की सबसे बड़ी गलत फेमी किया है उन्होंने बहुत सुन्दर जवाब दिया उन्होंने कहा कि इनसान की सबसे बड़ी गलत फेमी है कि इनसान को लगता है कि उसके पास बहुत वक्त है सही बात है ना क्योंकि हमें लगता है हम वारे पास बहुत वक्त है, पर जब ये वक्त बीत जाता है, उसके बाद उसकी वैल्यू हमें समझ में आती है। मैं हमेशा कहती हूँ, वक्त की कदर करना सीखो, क्योंकि अगर आप वक्त की कदर नहीं करेंगे, तो ये वक्त आपकी कदर नहीं करेगा। एंड वक्त के लिए, यानी ताइम के लिए कहा जाता है, इस ताइम के लिए मैं कहती हूँ, क्योंकि ये टाइम मिलता तो फ्री में है, पर इसकी कीमत कोई अदा नहीं कर सकता। I have got two news for you. One is bad news and one is good news. The bad news is time flies. But the good news is you are the pilot. क्यूंकि समय का कंट्रोल आपके हाथ में है. You can multiply your wealth, but you cannot buy time. Time and teacher, दोनों हमें सिखाते हैं. बट फर्क सिफ इतना है कि teacher पहले सिखाता है, बाद में एक्जाम लेता है, और time पहले एक्जाम लेता है, बाद में हमें सिखाता है. एक साल की value अगर आपको जाननी है, तो उस student से पूछो, जो एक साल fail होके घर पे बैठा है. अगर एक महिने की value जाननी है, तो उस मा को पूछो, जिसने आकरी महिने में अपने बच्चे को गवा दिया है. अगर एक minute की value जाननी है, तो उस मुसाफिर से बात करो, जिसने एक मिनिट के gap की वज़र से अपना train, अपना flight, अपना bus मिस कर दिया है. एक second के value जाननी है, तो उस इंसान से पूछो जिसका accident होते होते एक second के लिए रह गया है. अगर एक millisecond के value जाननी है, तो उस Olympic के खिलाडी से पूछो जो एक millisecond के वज़र से अपना medal चोग गया है. इसी लिए तो कहते हैं, time is the most valuable thing in our life. और इसके साथ साथ मेरे भी seminar का time हो चुका है. मुझे लगता है कि आज ये सारी information share करके मैंने अपने वक्त का सही इस्तमाल किया है. और मैं उमीद करती हूँ कि आप ही अपने वक्त का सही इस्तमाल करेंगे क्योंकि time is priceless.